नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम कुछ प्रश्न हल कर लें जो कि त्वरण पर आधारित हैं। कुछ संख्यात्मक प्रश्न। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि एक लड़का विराम अवस्था से दौड़ना शुरू करता है। सबसे पहले आप इस बात को ध्यान दीजिए कि ये विराम अवस्था में है। विराम अवस्था में होने का आशय ये हुआ कि इसका प्रारंभिक वेग जो है वो शून्य हो जाएगा। तो हम सबसे पहले यहाँ पे लिख लेते हैं कि प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक प्रारंभिक वेग जो है वो कितना हो जाएगा? शून्य मीटर प्रति सेकंड। और प्रारंभिक वेग को हम किस तरीके से निरूपित करते हैं? इसके लिए हम अंग्रेजी का अक्षर यू प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख लिया यू बराबर जीरो मीटर प्रति सेकेंड। इसके बाद हमें क्या दिया गया है, आइए फिर से प्रश्न को पढ़ें। और 30 सेकंड में, तो जो समय अंतराल यहाँ पे दिया गया है वो है 30 सेकंड। तो फिर से यहाँ पे लिख लीजिए कि दिया गया समय अंतराल, समय अंतराल कितना दिया गया है? समय अंतराल आपको दिया गया है 30 सेकेंड। इसको निरूपित करने के लिए हम अंग्रेजी का अक्षर टी प्रयोग करते हैं, जो कि 30 सेकेंड बताता है। 30 सेकेंड में 6 मीटर प्रति सेकेंड के वेग तक पहुंच जाता है। तो इसका वेग अब बढ़ करके कितना हो गया है? हो गया है 6 मीटर प्रति सेकेंड। यानी कि अगर हम बात करें इसके अंतिम वेग की, देखिए अंतिम वेग हम ये नहीं कह रहे हैं कि इसके बाद ये लड़के ने चलना बंद कर दिया होगा या यहाँ पे पूरी स्थिति खत्म हो गई, मगर जितनी यात्रा का दौरान हमें देखना था, मतलब जो परिवेश हमारे पास है उस स्थिति को देखते हुए जो प्रारंभिक वेग है वो शून्य मीटर प्रति सेकंड है और जो अंतिम वेग है वो छह मीटर प्रति सेकंड है। और अंतिम वेग के लिए जो अक्षर हम प्रयोग करते हैं, निरूपित करने के लिए जो अक्षर प्रयोग करते हैं, वो है अंग्रेजी का अक्षर v का छोटा रूप, यानी कि v बराबर हो गया छह मीटर प्रति सेकंड। इसके बाद वो लड़का अपनी गति को एक समान रूप से कम करते हुए पांच सेकंड में चार मीटर प्रति सेकंड के वेग तक पहुंच जाता है। अब देखिए, ये हमको यात्रा का एक भाग दिया गया था, इसके बाद यात्रा का दूसरा भाग शुरू होता है और दूसरे भाग के लिए कहा जा रहा है कि यहाँ से ये लड़का अपनी गति को एक समान रूप से कम करते हुए अगले पांच सेकंड में चार मीटर प्रति सेकंड के वेग पर पहुंच जाता है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे कि इसको तो हम कहेंगे केस वन की यात्रा का पहला भाग, और उसके बाद इसको हम कहेंगे केस टू। तो अगर हम केस टू के लिए देखें तो अब ये जो वेग है छह मीटर प्रति सेकंड, ये हो गया प्रारंभिक वेग और समय अंतराल बदल करके हो गया पांच सेकंड और अंतिम वेग हो गया चार मीटर प्रति सेकंड। और देखिए प्रश्न में भी कह रहे हैं कि दोनों ही परिवेश में इस लड़के का त्वरण परिकलित कीजिए, मतलब त्वरण जो है यहाँ पे अलग आएगा और इस स्थिति में त्वरण अलग आएगा, मगर त्वरण का सूत्र तो एक ही रहेगा। और त्वरण का सूत्र क्या है? गति में परिवर्तन की दर। तो गति में परिवर्तन कितना हुआ? छह माइनस शून्य बटा तीस, यानी कि एक बटा पांच, यानी कि शून्य दशमलव दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो अंतिम वेग था वो प्रारंभिक वेग से ज्यादा है, इसलिए जो त्वरण का मान आया वो एक धनात्मक संख्या है। आइए हम दूसरे वाले केस में देखें कि क्या होगा। तो इस केस में त्वरण अगर हम देखेंगे तो सूत्र तो वही रहेगा, मगर यहाँ पे जो हमारे पास अंतिम वेग है वो प्रारंभिक वेग से कम है, यानी कि माइनस दो बटा पांच, यानी कि माइनस शून्य दशमलव चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि जब कोई वस्तु रुक रही हो या धीमे हो रही हो, अपनी गति को कम कर रही हो, अपनी चाल को कम कर रही हो, तो उसका त्वरण जो है वो हमें एक ऋणात्मक संख्या मिलता है, जैसा कि केस टू में हुआ। और अगर हमारे पास कोई एक ऐसी वस्तु है जिसका वेग बढ़ रहा है तो हम देखते हैं कि उसका त्वरण जो है वो एक धनात्मक संख्या है, जैसा कि केस वन में हुआ। इसके बाद अगर हम दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ें तो दूसरा संख्यात्मक प्रश्न क्या कह रहा है? एक बस की गति पाँच सेकंड में 80 किलोमीटर प्रति घंटा से घटकर 60 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। तो यहाँ पे बात की जा रही है एक बस की, और इस बस के बारे में हमें क्या बताया गया कि इस बस की जो गति है वो शुरुआत में, शुरुआत यानी कि जब हम इसका अध्ययन करने का शुरू कर रहे हैं, जब हम इसको ऑब्जर्व करना शुरू कर रहे हैं, तब इसकी जो गति है वो है 80 किलोमीटर प्रति घंटा, और ये गति जो है वो पाँच सेकंड के अंतर पर घट करके कितनी हो जाती है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये जो गति है वो घट करके हो जाती है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अब क्या कह रहे हैं कि बस का त्वरण ज्ञात कीजिए। तो अगर हम बस के त्वरण की बात करें तो बस का त्वरण होगा कितना? गति में परिवर्तन, यानी कि अंतिम गति माइनस प्रारंभिक गति बटा जो भी समय लिया गया हो। अब यहाँ पे आप क्या देखते हैं कि जो गति का अंतर है, जो चाल का अंतर है, जो वेग का अंतर है, वो आ रहा है किलोमीटर प्रति घंटे में, और जो समय अंतराल है वो दिया गया है हमको सेकंड में। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास जो इकाई है वो सही नहीं बैठ रही, तो हम सेकंड को घंटे में ही बदल लेते हैं। तो हमारे पास पाँच सेकंड को अगर हम घंटे में बदलेंगे तो जैसा मैंने आपको बताया कि एक सेकंड में कितने घंटे होते हैं, एक बटा छत्तीस सौ घंटे होते हैं। तो इसको हम इस प्रकार से लिख लेते हैं। तो सेकंड और सेकंड आपस में कैंसिल हो गया, तो हमारे पास आया माइनस बीस बटा पांच बटा छत्तीस सौ, और इसका मात्रा कितना होगा, किलोमीटर प्रति घंटे की घात दो। तो अगर हम इसे हल करेंगे तो ये आएगा चार और ये आ जाएगा माइनस चार गुना छत्तीस सौ किलोमीटर प्रति घंटे की घात दो, और ये आ जाएगा माइनस चौदह हजार चार सौ किलोमीटर प्रति घंटे की घात दो। तो इस बस की त्वरण ये है।
अगर आपको इस मान को देख करके घबराहट हो रही हो कि इतना ज़्यादा त्वरण कैसे हो गया तो आप इसको मीटर प्रति सेकंड में भी बदल सकते हैं। जैसे कि अगर मैं त्वरण किलोमीटर प्रति घंटे की जगह मीटर पर सेकंड में निकालूं तो 60 को हम बदल लेते हैं 60 गुना पाँच बटे अट्ठारह माइनस अस्सी गुना पाँच बटे अट्ठारह और इसको हम भाग दे दें पाँच से। तो हमारे पास कितना आ जाएगा? पाँच गुन बटे अट्ठारह, ये वाला पाँच आ गया और गुना माइनस बीस। तो देखिए ये हल होकर के आ जाएगा नौ, ये आ गया दस, यानी कि माइनस दस बटे नौ, यानी कि माइनस एक दशमलव एक दशमलव एक के ऊपर बार। और ये त्वरण आ गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में। तो यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ़ मात्रक का अंतर है, बाकी कोई अंतर नहीं है, इसको देख के बिल्कुल ना घबराएँ कि त्वरण जो है वो इस बस का हम चाहें तो किलोमीटर प्रति घंटा स्क्वायर या मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर में भी निकाल सकते हैं। आइए एक और प्रश्न देख लें। एक क्षण पर एक तिनके की गति सकारात्मक एक्स अक्ष की दिशा में 18 मीटर प्रति सेकंड है। यानी कि अगर हम इस तिनके की गति को सकारात्मक एक्स दिशा में देखें तो है 18 मीटर प्रति सेकंड। और 2.4 सेकंड के बाद उसकी गति विपरीत दिशा में तो उसकी गति जो है वो विपरीत दिशा में कितनी हो गई है? यहाँ पे बताया गया है 30 मीटर प्रति सेकंड 30 मीटर प्रति सेकंड। और इस दौरान लगने वाला समय जो है वो है 2.4 सेकंड। इस तिनके का 2.4 सेकंड के समय अंतराल में त्वरण परिकलित कीजिए। तो देखिए, अगर हम त्वरण की बात करें तो इसकी जो गति है वो माइनस तीस है, जो अंतिम गति है, अंतिम वेग है, और जो शुरुआती वेग है, प्रारंभिक वेग है, वो 18 हो गया। और पूछा गया है कि हमें इसका त्वरण परिकलित करना है तो माइनस अड़तालीस बटे दो दशमलव चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, जो कि अगर हम यहाँ से शून्य हटा लगा देंगे तो ये आ गया बीस, है ना? तो ये आ गया माइनस बीस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पे जो एक बहुत ही सामान्य गलती देखी गई है कि आप यहाँ माइनस तीस की जगह प्लस तीस कर देंगे और आपका उत्तर पूरा उल्टा पुल्टा हो जाएगा। खुद सोचिए कि कितना ज़्यादा परिवर्तन है वेग में। जब पूरी दिशा के साथ वेग बदल करके इतना ज़्यादा बढ़ गया तो वेग में जो अंतर है, अगर जब भी आप पूर्ण संख्याओं की परिकलना करते हैं तो चिन्ह की कितनी ज़्यादा वहाँ पे अहमियत हो जाती है। बिल्कुल उसी प्रकार आप समझिए कि 18 एक दिशा में था जो कि दिशा है धनात्मक, और 30 जो है वो दूसरी दिशा में है जो कि है ऋणात्मक। तो अंतिम वेग में से प्रारंभिक वेग को अगर आपने घटाया और बटे किया समय के, तो आपको मिल जाएगा माइनस बीस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पे चिन्ह का बहुत ज्यादा महत्व है। तो आप देखते हैं कि अगर परिवर्तन वेग में ज्यादा है तो त्वरण भी अपने आप ज्यादा आ जाएगा।